दोस्तों, सिट्रॉन ने इंडियन मार्केट में सबसे पहले अपनी जो कार लॉन्च की थी उसका नाम था सिट्रॉन C5 Aircross और इसको जनता के द्वारा बहुत ज़्यादा प्यार मिला, जिसके चलते कंपनी अब इंडियन मार्केट में अपनी दूसरी कार के तौर पर Citroen C3 compact SUV को मार्केट में उतारने वाली है। साथ ही साथ कंपनी ने इसकी लॉन्च डेट का भी खुलासा कर दिया है, तो आज हम आपको इसी की सारी डिटेल्स देने वाले हैं, तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो Real Auto News को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। वेल, कंपनी के द्वारा मिली जानकारी के मुताबिक Citroen C3 compact SUV को अगले साल इंडियन मार्केट में उतारा जाएगा। कंपनी की ये नई कार भारत में ही बनाई जाएगी और इसे काफी हद तक यहाँ पे स्थानीयकृत किया जाएगा। सिट्रॉन C3 को डिजाइनर्स ने SUV के जैसा लुक दिया है और कुछ हद तक Hyundai Venue जैसी ये लगती है। हालांकि इसके डिजाइन को सिट्रॉन के डिजाइन लैंग्वेज पर ही तैयार किया जाएगा और कंपनी के कुछ सिग्नेचर एलिमेंट्स इसमें आपको देखने को मिल सकते हैं। इस SUV में ब्लैक क्लैडिंग आपको देखने को मिलती है और ऑरेंज रूफ दिया गया है। फ्रंट बम्पर पर orange element, blacked out pillars और roof rail, dual tone dynamic cut alloy wheels दिए गए हैं। पिछले हिस्से में अपराइट टेल गेट दी गई है, स्क्वायर शेप टेल लैंप दिए गए हैं और ब्लैक क्लैडिंग के साथ डुअल टोन बम्पर भी इसमें दिया गया है। इंफोटेनमेंट सिस्टम के साथ एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले इसमें दिया जाएगा। Citroen C C twenty one company की कॉमन मॉड्यूलर प्लेटफॉर्म पर ही आधारित है, जिसमें सिट्रॉन और प्यूजो के कई प्रोडक्ट्स तैयार किए जा चुके हैं। इस प्लेटफॉर्म को बहुत ज़्यादा लोकलाइज कर दिया गया है। कंपनी ने पहले ही घोषणा कर दी थी कि आगामी मॉडलों को सिर्फ पेट्रोल इंजन में लेके आएगी। ये भी माना जा रहा है कि कंपनी अपनी इस कार को सिट्रॉन C3 sporty के नाम से मार्केट में उतार सकती है। इस नई कॉम्पैक्ट SUV को हाल ही में एक प्रमोशनल स्केल मॉडल के दौरान पेश किया गया था। इसके स्केल मॉडल को देखकर कहा जा सकता है कि इसे एक स्टाइलिश डिजाइन दिया जाएगा। इसके बाकी फीचर्स की बात करूं तो सिट्रॉन C3 के सामने हिस्से में चौड़ा ग्रिल और इसके दोनों किनारों पर ड्यूअल लेयर हेडलैम्प्स दिए जाएंगे, जो कि बेहद शार्प लगते हैं और नई C5 से काफी ज्यादा मिलते जुलते हैं। सिट्रॉन C3 को upright design, flat bonnet, angular windshield और फ्लैट रूफ दी गई है, जिसके आखिरी हिस्से को थोड़ा सा नीचे की ओर झुका दिया गया है और इसके पीछे में सिट्रॉन का लोगो दिया गया है। हाल ही में इसके इंटीरियर की भी जानकारी सामने आई थी। इसमें इसके थ्री स्पोक स्टीयरिंग व्हील को देखा गया है। इसमें कई सारे बटन्स दिए गए हैं। ऐसे में ये भी कहा जा सकता है कि ये एक मल्टी फंक्शनल स्टीयरिंग व्हील होने वाली है।
अब इसके इंजन और परफॉर्मेंस की मैं बात करूं तो इस कार को 1.2 लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन के साथ इंडियन मार्केट में उतारा जाएगा, जो कि 100 एचपी की पावर और 150 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रदान करती है। इसमें मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही गियर बॉक्स का ऑप्शन दिया जाएगा। कंपनी इसे कॉम्पैक्ट एसयूवी सेगमेंट में उतारने वाली है। अब इसकी कीमत की बात कर लेते हैं तो इसके बारे में फिलहाल अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई है, लेकिन फिर भी हम आपको बता दें कि इस गाड़ी को तीन लाख सत्तर हजार रुपए में कंपनी लॉन्च कर सकती है, जो कि छह लाख तक जा सकती है। कैसी लगी आपको ये गाड़ी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। साथ ही साथ ऐसी ही ऑटो न्यूज़ मिस ना करने के लिए हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब करना मत भूलें। धन्यवाद।